Hello everyone, welcome back to Unexplored Literature. आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे Antigone एक ट्रेजेडी। इसके हम मेजर कैरेक्टर्स और जो एस्पेक्ट्स रहते हैं ट्रेजेडी के उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पे हम समरी को ना देखकर उसका सिर्फ एनालिसिस करेंगे। समरी आपका आएगा नेक्स्ट वीडियो में। So don't forget to subscribe the channel and press the bell icon so that you won't miss any notification from the channel. और लास्ट तक देखिएगा ताकि आपका कोई भी डाउट ना रहे and everything will be clear to you till the end. So let's start the video. ये जो ट्रेजेडी है इसे लिखा था एक ग्रेटेस्ट ट्रेजेडिक ड्रामेटिस्ट ने जिनका नाम था Sophocles. Sophocles का जो बर्थ है वो एथेंस में हुआ था। इनका बर्थ डेट या फिर ईयर तो कोई ऐसा एग्जैक्ट में नहीं पता, but it is probably around 496 BC to 497 BC। इनका जो परिवार था काफ़ी रिच था एंड उनको एजुकेशन भी काफ़ी अच्छा मिला। और उनका जो पहला विक्ट्री था थिएटर में वो था 468 बीसी में। जब उनका डेथ हुआ 406 बीसी में तो उनको ऑनर किया गया एज अ हीरो जो कि रिलीजियस लाइफ जी के गए एथेंस के अंदर। बात आती है कि ट्रेजेडी क्या होता है। तो एरिस्टोटल ने इसका डेफिनेशन दिया कि ट्रेजेडी एक इमिटेशन ऑफ एक्शन है। मतलब अगर कोई एक्शन हो रहा है हम उसको क्या कर रहे हैं, इमिटेट, रिपीट करके दिखा रहे हैं एक सीरियस तरीके से, जिसका कोई मैग्नीट्यूड है अपने आप पे और उसका जो लैंग्वेज रहेगा वो प्लेजरेबल रहेगा। अगर मैं शॉर्ट में बताऊं तो मतलब अगर कोई एक्शन हुआ था हम उसको एक ड्रामा की फॉर्म में दिखा रहे हैं, ना कि किसी नैरेटिव फॉर्म में, जहाँ पे जो इंसिडेंट्स हैं, जो भी कुछ वहाँ पे घटना घटी, उससे आपको डर लगेगा थोड़ा सा, थोड़ी दया भी आएगी किसी करेक्टर पे कि यार ये तो नहीं होना चाहिए था। तो इस तरीके की जो फीलिंग्स हैं वो आपके अंदर आती हैं ट्रेजेडी को देखकर अकॉर्डिंग टू एरिस्टोटल। उन्होंने फिर एक और डेफिनेशन दिया कि जो ये ट्रेजेडी है वो एलिवेटेड रहता है और इसमें जो मैंने पहले भी बताया कि पिटी और फियर का इमोशन रहेगा। और ये ना वर्ल्ड को ऐसा देखता है कि यहाँ पे जो फेट है और चांस का एक you know importance है, मतलब कि जो आपकी किस्मत में लिखा है वो होके रहेगा। वो उन चीज़ों का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रहा है ट्रेजेडी के अंदर। और एक जो मॉरल ऑर्डर को फॉलो करना, ना कि मतलब आप कुछ भी क्योस चल रहा है। अब यहाँ पे कहना ये चाहते हैं कि यहाँ पे जो सोशल लॉज हैं, ऑर्डर है, उसको इम्पोर्टेंस दी जाती है कि भाई कानून चल रहा है, यहाँ पे कुछ ऐसा बेफालतू के काम नहीं हो रहे। तो वो वाली जो चीज़ है वो ट्रेजेडी में दिखाया जाता है। I repeat कि पहले तो आपको इमोशन आएंगे पिटी और फियर का, दया आएगी या फिर थोड़ा डर भी लगेगा कि भाई क्या ही हो गया इस आदमी के साथ। Then is यहाँ पे वो एलिमेंट दिखाया जाता है कि ये आदमी ना, मतलब आपको एक बार ये फील होगा कि वो कितना भी ट्राई कर लेते हैं अपने जो फेट है, अपने जो किस्मत है उसको चेंज करने का, पर होना नहीं था। देखो ये तो लिखी हुई थी, वो वाली जो बात है वो आपके अंदर से निकलेगी।
और ये जो इम्पोर्टेंस है मॉरल ऑर्डर का उसको भी बताया जाता है। बात करें इसकी ओरिजिन की कि ग्रीक ट्रेजेडी आई कहाँ से और कैसे शुरुआत हुई, तो इसकी शुरुआत होती है कल्ट ऑफ डायनेसिस से। मतलब कि एक वहाँ पे फेस्टिवल मनाया जाता था एथेंस में, जहाँ पे जो ये गॉड थे डायनेसिस, उनको बीच में से बैठा के, पूरा प्रिस्ट थे ये डायनेसिस, बीच में बैठाया एंड सारे थिएटर करवाया जाता था वहाँ पे। तो इस टाइप का ये रहता था। तो ये जो ड्रामाज और प्लेज वहाँ पे प्रेजेंट किए जाते थे, वहाँ पे कॉम्पिटिशन्स रहते थे इन चीज़ों के कि भाई जौन सा प्ले सबसे अच्छा परफॉर्म करेगा उसको प्राइजेज एंड अवार्ड्स मिलेंगे। तो ये सारी चीज़ें था और थाउजेंड्स ऑफ नंबर में वहाँ पे ऑडियंस रहता था ये चीज़। तो एक जो एंशंट ग्रीक का थिएटर है वो एक रिलीजियस इंस्टीट्यूशन से जुड़ा रहा और फिर स्टेट के अंदर उसकी डायरेक्शन रही। तो इसलिए जो वो मॉरलिटी वाला कॉन्सेप्ट है ना, वो उसके अंदर भर भर के मिलता है आपको। क्योंकि देखो ये चीज़ कि अगर कोई चीज़ सरकार गवर्न कर रही है तो उसमें क्या होता है, सरकार कभी नहीं चाहेगी कि हमारे खिलाफ कुछ बोलें लोग, या फिर ऐसा कि हम लोगों के अंदर ऐसी भावनाएँ भर दें कि भाई सरकार के खिलाफ बोला जा सकता है। तो हमें जो लोग हैं उनको ये दिखाना है कि अगर आप सरकार के खिलाफ बोलते हैं तो that's not a right thing और फिर आप मॉरल नहीं हैं, क्योंकि जो किंग है वो भगवान है एंड दिस शिट स्टफ। तो ये जो सारी चीज़ें हैं वो यहाँ पे बताई जाती हैं। तो फिर वो बताते हैं कि जो ग्रीक ड्रामेटिस्ट थे उसमें से जो तीन मेजर थे उनके नाम यहाँ पे दिए गए हैं कि इन्होंने बहुत ज़्यादा मेजर रोल प्ले किया फिफ्टीन सेंचुरी बीसी में और बहुत अच्छी अच्छी ट्रेजेडीज़ लिखी जिनको ग्रेट प्लेज भी माना जाता है अभी तक। तो ये जो प्लेस थे वो बहुत ही नेचुरलिस्टिक तो नहीं थे, लेकिन कन्वेंशन से भरे हुए थे। अब मैंने पहले भी बताया, अगर कोई चीज़ आपके एक तो रिलीजियस इंस्टीट्यूशन में आप प्ले कर रहे हैं, दूसरा इसकी आपको स्टेट गवर्नमेंट वहाँ पे देख रही है, उसकी आंखों के नीचे आप लिखोगे तो फिर वो तो थोड़ा सा you know हो जाता है। अगर आप अपनी बायोग्राफी लिखने बैठ गए फॉर एग्जांपल, आप आप एक ऑटोबायोग्राफी लिख रहे हैं अपनी, उसमें क्या रहेगा, आप हमेशा उसमें भी सच नहीं लिखते हैं। आपको ये रहता है कि भाई जनता तक पहुंचानी है, थोड़ा सा मैं रिफॉर्म यू नो थोड़ा रिफाइन करके लिखूं चीज़ों को, ठीक है। तो वो चीज़ भी होती है। तो वो रिफाइनमेंट की चीज़ तो आप खुद में ही जब आपको कोई गवर्न नहीं कर रहा तभी कर लेते हैं। तो ये तो स्टेट की बात थी, वो तो फिर पनिशमेंट मिलने वाला डर भी था। तो वो चीज़ तो यहाँ पे एक जो कन्वेंशन और स्टाइलाइज थिंग है वो बहुत ज़्यादा मिलता है। अब ये जो हमारा प्ले है Antigone, इसको first of the Theban play बोला जाता है, जिसे लिखा था Sophocles ने। तो अब इन्होंने तीन प्ले लिखे थे इसी ऑर्डर में। तो पहला था एंटागनी Antigone, दूसरा था एडिपस और तीसरा था एडिपस एट कलर्नस, ठीक है। ये चीज़ अब देखो, Antigone को लिखा गया है पहले और एडिपस को लिखा गया है बाद में, लेकिन जो Antigone है वो बाद की स्टोरी बताता है।
तो ये जो तीनों चीज़ हैं वो आई मतलब हम उसको ट्रायलॉजी नहीं मान सकते क्योंकि वो एक दूसरे की स्टोरी को कंटिन्यू नहीं कर रहे, कोई कहीं लगा रखा है, कोई कहीं लगा रखा है, तो एक जो यूनिटी है वो नहीं बन पाता। और जो हमारा Antigone है उसे प्रोड्यूस किया गया था four, four four one B C के अंदर। जो Antigone है वो कंटेम्प्रेरी जो एल्यूजन्स और पॉलिटिकल प्रोपागेंडा है उसके अंदर आपको नहीं मिलेगा ऐसा कुछ ज़्यादा। और एक जो राइटर है उन्होंने ये भी दिखाया है कि कैसे प्राइड और इग्नोरेंस वाली जो चीज़ है उससे पूरे जो साम्राज्य है वो ख़तरे में आ जाते हैं। एक वो बात होती है ना कि भाई अहंकार से पूरा तुम अपना लंका भी जला लेते हो, तो वो वाला चीज़ है। तो पूरा अपना साम्राज्य है जो वो जला लिया इन्होंने अपने अहंकार की वजह से। एंड ये जो प्ले है वो बहुत ही रिच है आर्ट के अंदर। So this is a very important और बहुत ही क्वालिटी वाला प्ले रिटन बाय Sophocles. अब अगर आप सीधा Antigone को पढ़ने बैठोगे तो आपको समझ में नहीं आएगा, इसलिए सबसे पहले आपको देखना पड़ता है एडिपस रेक्स, ठीक है, या फिर बोलते हैं एडिपस द किंग। तो इसमें क्या होता है स्टोरी में, एक किंग होता है थेब्स का जिसका नाम होता है लायस। अब उसको एक ओरेकल ने क्या बोला कि भाई भविष्यवाणी कर दी कि तेरा ही बेटा है ना जो वो तुझे मारेगा और तेरी वाइफ से शादी करेगा। अब ये आदमी डर गया। इसका बेटा जब पैदा हुआ तो इसने सोचा कि ये चीज़ तो मिटाना पड़ेगा। इसने अपने सर्वेंट्स को ऑर्डर दिया कि इस बच्चे के ना पैर बांध के इसको मार दो। लेकिन अब सर्वेंट्स को भी दया आ गई कि भाई यार क्या छोटा सा बच्चा है, इसको मारना तो क्या ही, इसको ना माउंटेन्स पे छोड़ाते हैं। तो माउंटेन्स पे जब उसको छोड़ा गया तो एक शेपर्ड ने उसे उठा लिया वहाँ से और किंग ऑफ कोरिंथ के पास ले गया जिनका नाम था पॉलिबस। उनका कोई बच्चा नहीं था इसलिए उन्होंने उसे अपने बच्चे की तरह पाला। फिर वहाँ पे जो ये था एडिपस, उसको ऐसा सुनाई पड़ता है लोगों से कि भाई इस लड़के का ना ऐसे भविष्यवाणी कर रखी है ओरेकल ने कि ये अपने पापा को मारेगा। अब इस आदमी ने सोचा कि मेरे पापा तो इतने अच्छे हैं एडिपस ने, जो कि इसका स्टेप स्टेप फादर तो नहीं बोल सकते, फॉस्टर फादर, जो इसका फॉस्टर फादर था पॉलिबस। तो उस पॉलिबस के लिए इसको ऐसा लगा कि यार मैं इनको नहीं मार सकता, इससे अच्छा कि मैं ना इस चीज़ को हटा दूँ और मैं ना किंगडम छोड़ के चला जाता हूँ। तो वो जा रहा होता है तो he met some people on the road. अब उनके साथ इसकी लड़ाई हो जाती है और लड़ाई लड़ाई में एक बूढ़े आदमी को ये मार देता है। फिर पता लगता है कि वो बूढ़ा आदमी कौन था, लायस, इसका असली बाप। तो उसमें क्या इशू है, अब वो घूम फिर के वो बात पूरी हो गई ओरेकल की कि ये अपने पापा को मारेगा, वो मार दिया। अब जैसे भी पूरा हुआ ये स्टोरी, पूरा बड़ा स्टोरी ये चलता है कि फिर वहाँ पे एक स्फिंक्स नाम का मॉन्स्टर था, फिर उसको ये मारने जाता है और एट द एंड ये शादी कर लेता है अपनी ही मम्मी से, ठीक है। इसको नहीं पता होता कि वो उसकी मदर है। तो at the end he married her.
जब उसको पता लगती है ये बात तो इसको भी बहुत ऐसा रहता है कि यार क्या ही कर लिया मैंने, तो अपने आप को अंधा कर लेता है और किंगडम छोड़ के चला जाता है। तो उसके जो बाद की स्टोरी है वो बताई गई है Antigone के अंदर कि जब वो चला गया फिर उसके किंगडम के अंदर क्या हुआ, किसने रूल किया, क्या क्या प्रॉब्लम्स आई एंड ये सब। अब बात करते हैं टाइटल की। तो टाइटल है जो वो है Antigone. Antigone कौन थी? जो एडिपस है उसकी बेटी। तो अब क्या होता है, इसका नाम तो ऐसे दे रखा है टाइटल में जैसे इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है पूरी स्टोरी में, लेकिन इसको स्टार्टिंग का ही जो सेक्शन है उसमें ही इनका कुछ रोल है, उसके बाद तो इनका कोई जिक्र भी नहीं होता। तो अब यहाँ पे एक क्वेश्चन ये आता है कि क्या ये टाइटल सही है या नहीं, क्योंकि जो क्रेयॉन है, जो किंग बना था उसका है मोस्ट ऑफ द सीन, तो क्योंकि स्टार्टिंग से लेके एंड तक क्रेयॉन क्रेयॉन ही रहता है पूरी स्टोरी में, तो उसका नाम क्यों नहीं रख देते हम। लेकिन द थिंग इज़ कि जो रोल है Antigone का वो इतना सिग्निफिकेंट है कि आप उसको मिटा ही नहीं सकते। वो सबसे इम्पॉर्टेंट जो टाइटल के रूप में आपको दिखता है और वो बहुत ही एक लॉजिकल सा टाइटल है, क्योंकि she was alone, लेकिन स्टिल उसने अपोज किया जो एक स्टेट का अथॉरिटी है उसको। वो लड़की बिल्कुल डरी नहीं, शी अपोज दैट अथॉरिटी और अपने भाई के क्रिमिनेशन के लिए उसने मतलब कहते हैं ना अपनी जान को ऐसा कुर्बान कर दिया। फिर बात आती है थीम्स की। तो जो थीम्स हैं इस ट्रेजेडी के वो है कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन जो क्लेम्स ऑफ ब्लड और क्लेम्स ऑफ स्टेट। मतलब कि जो हमारा एक जो राजा बनने का एक पूरा प्रॉपर रहता है प्रोसीजर कि भाई जो बड़ा बेटा है वही बनेगा, और एक वो वाली चीज़ वो डिस्क्राइब किया गया है। एक है एक ऑर्डर ऑफ स्टेट कि कैसा लॉज चलते हैं स्टेट के। फिर बात आता है दूसरा रिलीजियस और सेकुलर लॉज कि हमें रिलीजन को कैसे देखना चाहिए एंड स्टेट के लॉज को कैसे देखा जाना चाहिए। Then the second theme is need to learn कि हमें अपने एक्सपीरियंसेस से सीखना चाहिए। अब ये जो आदमी था क्रेयॉन, इसने वो चीज़ आ, क्या कहते हैं मतलब रियलाइज़ नहीं करी और अपना फिर लास्ट में पूरा किंगडम बर्बाद कर लिया, क्योंकि उसने उस चीज़ को निगलेक्ट किया, ना ही अपने जो सीक्रेट ऑब्लिगेशंस हैं उनको ध्यान में रखा कि भाई एक आदमी का जो क्रिमेशन है दैट इज़ इम्पॉर्टेंट, आपको वो रिचुअल ऑफ बरियल है जो उसे करना पड़ेगा, that is a divine law. लेकिन इस आदमी को लगा कि भाई मैं किंग हूँ तो he was not wrong at his part, क्योंकि वो स्टेट की चीज़ों को फॉलो कर रहा था, लेकिन एक जो प्राइड का सेंस था ना उसके अंदर वो चीज़ गलत था। सो दैट्स ऑल अबाउट कि थीम्स क्या थे एंड ये सब। फिर बात आती है कि ना कुछ क्वेश्चंस आ जाते हैं कि भाई कॉरस को डिस्क्राइब करो, कॉरस क्या होता है या फिर किसी कैरेक्टर को। तो बात करते हैं पहले कॉरस की, फिर हम एक एक करके सारे कैरेक्टर्स को डिस्कस करेंगे। तो जो ये कॉरस है वो होता है ग्रुप ऑफ पीपल। कॉरस में एक्टर्स रहते हैं और उनका बहुत ज़्यादा इंट्रीगल पार्ट रहता है पूरे एक्शन को डिस्क्राइब करने में। तो जो सिमिलर माइंड के लोग हैं वो यहाँ पे आते हैं, जिसमें सिटीजन्स हो सकते हैं, कैपिटिव्स हो सकते हैं, सेनेटर्स हो सकते हैं। ठीक है, तो इसमें ये जो सारे लोग हैं वो अपना एक स्ट्रॉन्ग आइडिया प्रेजेंट करते हैं और ग्रीक ट्रेजेडी में तो कॉरस पचास मेंबर तक का भी दिखाया जाता है। लेकिन जो सोफोक्लियन ट्रेजेडीज रहती हैं उसमें जो कॉरस है उनका लिमिटेड एक्शन रहता है और मोस्टली ड्रामेटिक सा ही एक्शन उनका दिखाया जाता है। बात करें स्पेसिफिक प्ले की जो कि है Antigone, तो उसमें जो कॉरस है वो थीबियन एल्डर्स का है। थीबियन एल्डर्स मतलब जो थीबिया, जो थीबियन प्लेस है वहाँ के जो बुजुर्ग लोग हैं उनका। और यहाँ पे जो थीम दिखाया गया है कि भाई कैसा क्लेम ऑफ ब्लड और क्लेम ऑफ स्टेट, फिर एक जो पब्लिक का कंसर्न रहता है, तो वो जो सारी चीज़ है वो इन एल्डर मेंबर्स के थ्रू दिखाई गई है। जो कॉरस का काम रहता है वो ये रहता है कि वो डिस्क्राइब करता है या फिर कहीं अनाउंस करता है न्यू कमर्स को, या फिर कोई मैसेंजर आया तो मतलब वो आपको थोड़ा सा आइडिया देता रहेगा, क्योंकि नोवेल तो है नहीं कि फुटप्रिंट्स जो फुट नोट्स दे दिया वहाँ पे कि भाई यहाँ पे पढ़ लो तुम, इस बात का ये मतलब है। तो जो कॉरस है थोड़ा सा आपको गाइड करता है कि भाई ये जो आदमी आया, ये मैसेंजर आया, इसने ये मैसेज दिया। कई बार तो ये होता है कि जो एक्टर है वो अपने सामने वाले एक्टर से ना बात करके सीधा कोरस से बात करता है जब उसको कोई मैसेज पास ऑन करना होता है। तो ये जो सारा रोल है वो रहता है कोरस का। अगर इस पर क्वेश्चन आए तो आप इन पॉइंट्स पर एलेबोरेट कर सकते हैं। सबसे पहला करेक्टर है Antigone. ये हीरोइन है इस ट्रेजेडी की। इनका जो करेक्टर है बहुत ही अलाइव और एक पैशनेट फीलिंग से भरा हुआ है। ये डोमिनेट करती हैं पूरे प्ले को और बहुत ही इंटरेस्टिंग करेक्टर रखती हैं। इनका अपने भाई के लिए बहुत ज़्यादा प्यार था जिसकी वजह से वो पूरे स्टेट के जो कानून है उसके लिए लड़ गई। And she asked for the cremation कि भाई मैं तो क्रिमिनेशन करूँगी, तुम्हें जो करना है कर लेना। तो इस तरीके का एटीट्यूड रखती हैं ये। एंड वो एक कॉवर्ड की तरह ना रहकर उन्होंने इस चीज़ को बहुत ही एक करेजियस तरीके से फेस किया कि आपको जो करना है कर लीजिए, बट मैंने तो क्रिमेशन करके रहना है। तो इस तरीके से वो बहुत ही यूनिक स्ट्रेंथ है जो उसको पोजेस करती हैं। एंड कॉरस ने भी उन्हें डिस्क्राइब किया एज फेरस एंड डिफाइंट कि वो ना अपने फादर की तरह हैं। She will not yield to any storm. She does not expect any mercy from Creon and refuses to acknowledge the sisterly concern of his same. मतलब कि वो ना तो किसी से कोई एक्सपेक्टेशन रखती है कि भाई कोई मेरे को माफ़ करेगा, उसको ऐसा सिंपल सा फंडा है कि हमारा किंगडम पहले ही बहुत बर्बाद हो चुका है, मेरे को इतना ज़्यादा कोई मोह माया रहा नहीं है। And I am happily you know like she was ready to die happily. और वो इस चीज़ को एक्नॉलेज भी नहीं करती कि भाई हाँ उसकी सिस्टर का कोई कंसर्न है और ये सारी चीज़। तो एट द एंड वो फाइनल डिस डिसअपियर हो जाती हैं and she curses her tormentor कि आप भी मेरी तरह ही सफ़र करेंगे जैसा मैंने सफ़र किया है। तो इस तरीके का एक स्ट्रॉन्ग सा हेरोइक करेक्टर है Antigone का। दूसरा करेक्टर आता है क्रियॉन का। ये वही आदमी है जिसने इस पूरी स्टोरी में सारे सियापे कर रखे हैं।
तो he is the second central character in the tragedy. और दूसरी बात ये है कि ये अब स्टेट के राइट्स के लिए खड़ा होता है कि भाई ये स्टेट का अथॉरिटी है, इसके खिलाफ अगर कोई जाएगा तो उसको मारा जाएगा और उसका क्रिमिनेशन हम नहीं करेंगे। तो ये इसके करेक्टर है। स्टार्टिंग में जब हमने इडिपस द किंग पढ़ा था उसमें थोड़ा सा सिंपथेटिक करेक्टर था, लेकिन इस जो प्ले है Antigone उसमें इसका जो रोल है वो बिल्कुल चेंज हो जाता है और ये बहुत ही मेटरलिस्टिक दिखता है। वो अपने प्रॉफिट के लिए सब कुछ करता है और वो डिवाइन लॉज को भी डिसरिगार्ड कर देता है इग्नोरेंस और प्राइड दिखाते हुए। वो विमेन को इन्फीरियर समझता है और अपने आप को समझता है कि मैं बहुत ऊँचा हूँ और अपने लॉज को ही मतलब सामने रखता है और इन सारी ही अपनी हरकतों की वजह से ये आदमी लास्ट में बर्बाद हो जाता है। इसका बेटा हेमे जो था हेमेमोन, वो मर जाता है और उसके दुख में उसकी बीवी मर जाती है। लास्ट में बचता है ये जिसको अकेले सफ़र करना पड़ता है। तो ये था इसका पूरा एक ट्रेजिक सा एंड और ये भी बहुत ही सेंट्रल फिगर है इस ट्रेजेडी का। थर्ड करेक्टर है टेरेसिस। ये एक अंधा आदमी है जिसे नॉर्मल ह्यूमन विजन से ज़्यादा दिखता है, इसे सारा भविष्य दिखता है और ये लोगों को फिर गाइड करता है कि भाई ये बात जो भी काम है तुम्हें नहीं करना और इस बात से थोड़ा बच के रहना। तो इस तरीके की वार्निंग्स लोगों को देता है, लेकिन कोई इसकी नहीं मानता और एट द एंड फिर वही गलती हो जाती है जिसको ये प्रिवेंट करने की कोशिश करता है। तो जो टेरेसिस है वो Antigone की जो डेथ का पूरा ऐसे बोल दिया गया था कि भाई इसको अब मृत्युदंड दिया गया है, उसके बाद ये आता है तो फिर उसको प्रिवेंट नहीं कर पाता। क्रियॉन को भी ये वार्न करता है कि भाई तू संभल जा, ये ठीक रास्ता नहीं है, बट क्रियॉन तो क्रियॉन है, वो किंग था अपना, वो अपनी अलग ही चल रहा है दुनिया में, and because of this all ये पूरा सा एक ट्रेजेडी बना। और जब सेकंड पार्ट ऑफ स्पीच था टेरेसिस का, उसमें वो बहुत ही अनएम्बिगुअस और टेरिबल दिखते हैं और वो सीन फिर छोड़ देते हैं जब पूरा एक डिस्ट्रॉय हो चुका था क्रियॉन का destiny. And he brings destruction upon himself जब उसको लगता है कि थ्रू इग्नोरेंस और फॉली उसने अपना पूरा साम्राज्य ही खराब कर लिया, तो फिर एट द एंड उसका डिस्ट्रक्शन ही हो जाता है किसका, क्रेऑन का, जो कि इन्होंने पहले ही प्रिडिक्ट कर दिया था। फिर अगले करेक्टर हैं सेनेटरी, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं इस ट्रेजेडी के अंदर और बहुत ही इंपॉर्टेंट से इनके रोल्स आते हैं। जिस तरीके से इनको एक टॉकेटिव स्ले मैन दिखाया गया है तो हमें आइडिया मिलता है कि ये कॉमन मैन है। तो एक जो पूरा एक आउटस्कर्ट्स ऑफ ट्रेजेडी है उसमें वो कैसे दिखते हैं उस तरीके से हमें कॉमन मैन का आइडिया मिलता है। ये ऑनेस्ट हैं और साथ में थोड़े वल्गर भी हैं। वो सॉरी फील करते हैं एंटोनिया के लिए कि भाई हाँ इस लड़की को ऐसा मृत्युदंड मिल गया। एंड जो ये सेनेटरी है वो कॉमन मैन को कॉमन मैन को रिप्रेजेंट करते हैं। जो एवरेस्ट थीबियन है उनके अगेंस्ट जो एक अनजस्ट डिक्री हुआ था क्रेऑन के द्वारा, उसमें जो Antigone है उसके खिलाफ किसी भी एक जो कॉमन आदमी है उसको कोई ग्रजेस नहीं था। जैसा कि इसने बताया था इसके जो क्रेऑन था उसके लड़के ने कि भाई इसके खिलाफ ना मतलब लोग फिर आपके ऊपर भड़क जाएंगे क्योंकि people don't want injustice to be there. फिर ये एक ड्रामेटिक एजेंट का भी रोल प्ले करते हैं और पूरा जो पोलिनिक्स की बॉडी था उसका जो बरियल हुआ था उसका पूरा एक ड्रामेटिक सीन उन्होंने कन्वे किया है इन द ट्रेजेडी। पांचवा आदमी आता है हेमेमन। ये कौन है? ये जो हमारे क्रेऑन है उनका बेटा है और Antigone से ये प्यार करता है। तो इसने अपना कोई इंटेंशन ऐसा प्रॉपरली स्टेज पे दिखाया तो नहीं है कि ही लव्स हर, लेकिन ही डू। ये पोलाइटली अपने फादर को रिमाइंड भी कराता है कि भाई ऐसा मत करिए, उसे मत मारिए। लेकिन फिर क्रेऑन के अपने ही दुनिया थी तो वो अपने लॉज एंड ऑल में घुसा हुआ था, तो डिवाइन चीज़ों को भी नहीं मानता है। And is like being a obedient son, तो फिर ये भी कि ठीक है पिताजी जो आपने बोला ठीक है, तो वो भी उस चीज़ को आर्ग्यू नहीं करता है। लेकिन एट द एंड ये मर जाता है because he already warned his father कि अगर आपने, अ, उसको Antigone को मरवाया तो मैं, अ, कोई और भी मर जाएगा। तो अपना रेफरेंस दे रहा था कि मैं मर जाऊंगा फिर। And he, uh, died at the end of this play, जिसकी वजह से उसकी मम्मी फिर, अ, सुसाइड कर लिया था उसकी मदर ने भी, एंड फिर उसकी वजह से क्रेऑन को बहुत ज़्यादा सफ़र करना पड़ा। अब जो लास्ट करेक्टर है वो है Antigone की बहन, जिसका नाम है इसमेनी। तो जो इसमेनी है ये बहुत ही वीक और टिमिड सी करेक्टर है, जो कि मानती है कि भाई जो, अ, राजा कह रहा है उसको मान लो, स्टेट के रूल्स को मानो, किसी के खिलाफ, अ, खिलाफ ऐसा नहीं हो, आवाज़ उठाने में कुछ नहीं रखा। तो ऐसी सी ये लड़की है। एट द एंड यही बच जाती है, एक तो क्रेऑन बचता है और एक ये बचती है, और इन दोनों को बहुत ही एक मतलब कह रहे हैं ना ज़िंदगी काटनी ही पड़ती है, इस तरीके का इनका लाइफ हो जाता है। So that's all about her. इतना कुछ ऐसा मेजर सा इनके बारे में नहीं था। तो ये था इस प्ले के बारे में। आई होप आपको समझ आया होगा। फिर भी कोई क्वेश्चन या फिर क्वेरी है तो उसे आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। एज you know कि मैं सारे जो कमेंट्स हैं उनका आंसर देती हूँ and you people know that already. Then is don't forget to subscribe the channel, share the video and comment your queries. And one more thing, thank you so much for 1K subscribers. It was your constant faith and love because of which I was motivated to, you know, upload the videos continuously, and this all, like my success is dedicated to you all. So we are a family of 1K now, hoping for more people to join us, and we'll explore, you know, the unexplored part of literature together. So that's it. Meet you in the next video. Till then, stay happy, stay healthy.